To next question which is question number fourth. Fourth question जो है गगन को लेकर है, पूछा गया गगन को लेकर बताएँ कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। इसमें बोइंग 787 जो आपका एयरप्लेन है उसके अंदर गगन सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया जाएगा 2023 से, हो सकता है। गगन जो है वो एयरक्राफ्ट को हेल्प करेगा, गाइड करेगा लैंड करने में वेरियस एयरपोर्ट्स के ऊपर। सोचिए 10 सेकंड्स आपके पास है, फिर करते हैं डिस्कशन इसको लेकर। गगन सिस्टम के थ्रू क्या किया जा रहा है, गगन सिस्टम है क्या, इसके बारे में भी मेंशन कर सकते हैं। It is a GPS aided geo augmented navigation. क्या फुल फॉर्म है? जियो या GPS aided geo augmented navigation लिख देता हूं यहां पर, GPS aided geo augmented navigation system, so G A G A N, इस तरीके से गगन आपका बनेगा। रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बोइंग 787 को एग्जम्प्ट किया है, क्योंकि पहले कहा गया था कि आप इसके अंदर गगन सिस्टम जो हमारा जो इंडिजिनस सिस्टम है उसको यूज करें, लेकिन एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर ने कहा कि काफी ज्यादा हमें चेंजेस करने पड़ेंगे, तभी यहाँ पर 2025 तक आ गया कि ठीक है 2025 तक आप एग्जम्पशन ले सकते हैं, लेकिन 2025 के बाद आपको इस सिस्टम को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो अभी के लिए इसे इंस्टॉल नहीं किया जाएगा बिकॉज एग्जम्पशन यहाँ पर दी गई है। बट सेकंड स्टेटमेंट जो आपकी वो बिल्कुल करेक्ट है, एयरक्राफ्ट्स को लैंड करने में, गाइड करने में ये हेल्प करने वाला है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, B will be the correct answer.